हेलो एवरीवन, आज मैं बताऊंगी BA semester 6 history honours core paper 13 के क्वेश्चन के बारे में, जो सेशन 2019 से 22 में पूछे जाने वाले सभी प्रश्नों को बताऊंगी। Full marks 80, time 3 hours. Full marks 80 रहता है, समय 3 घंटे का। उसके बाद लिखा है किन्हीं 5 प्रश्नों के उत्तर दें। किन्हीं 5 प्रश्नों का उत्तर देना है। सभी प्रश्नों के अंक समान है। सभी प्रश्नों के अंक समान है। उसके बाद लिखा है परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में ही उत्तर दे। परीक्षार्थी को जितना हो सके अपने शब्दों में उत्तर देने से मार्क्स अच्छी मिलती है। पहला नंबर क्वेश्चन पूछा है, संयुक्त राष्ट्र संघ के कार्यों का मूल्यांकन करें। संयुक्त राष्ट्र संघ के कार्यों का मूल्यांकन करना है। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ से जुड़े विभिन्न संस्थानों का वर्णन करें। संयुक्त राष्ट्र संघ से जुड़े विभिन्न संस्थान के बारे में लिखना है। तीसरा नंबर क्वेश्चन पूछा है, शीत युद्ध के समापन के कारणों का विवरण प्रस्तुत करें। शीत युद्ध के समापन के कारणों के बारे में लिखना है। चौथा नंबर क्वेश्चन है, समकालीन विश्व के विभिन्न सैनिक गठबंधनों की भूमिका की विवेचना करें। समकालीन विश्व के विभिन्न सैनिक गठबंधनों की भूमिका के बारे में लिखना है। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, नव उपनिवेशवाद की व्याख्या करें। नव उपनिवेशवाद के बारे में लिखना है। छठा नंबर क्वेश्चन है, रंग भेद की नीति पर निबंध लिखें। रंग भेद की नीति पर निबंध लिखना है। सातवां नंबर क्वेश्चन पूछा है, 1950 से 2001 के बीच हुए तकनीकी विकासों का मूल्यांकन करें। 1950 से 2001 के बीच हुए तकनीक विकास के बारे में लिखना है। आठवां नंबर क्वेश्चन पूछा है, संचार तकनीकी में अंतरिक्ष स्टेशनों की भूमिका का विवेचन करें। संचार तकनीकी में अंतरिक्ष स्टेशनों की भूमिका के बारे में लिखना है। नौवां नंबर क्वेश्चन है, अमेरिकी नारीवादी आंदोलन पर एक लघु निबंध लिखें। अमेरिकी नारीवादी आंदोलन पर एक निबंध लिखना है।
दसवां नंबर क्वेश्चन है, वर्तमान समाज पर संचार क्रांति के प्रभावों का मूल्यांकन करें। वर्तमान समाज पर संचार क्रांति के प्रभाव के बारे में लिखना है। यानी कि टोटल दस क्वेश्चन है, इसमें से आपको पाँच का आंसर देना है। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।